हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Math Indians में। UPSSSC PET में मैथ की क्लासेस में आज के इस वीडियो से हम शुरू करने जा रहे हैं हमारा नया चैप्टर औसत एवरेज। अभी तक हम गणित में तीन चैप्टर आपको क्लियर करा चुके हैं। पहला चैप्टर था पूर्ण संख्याएं, भाई दूसरा चैप्टर था भिन्न तथा दशमलव, और तीसरा चैप्टर था वर्ग एवं वर्गमूल। तो अभी तक हमने तीन चैप्टर भाई क्लियर करा दिए हैं। अगर आपको हमारे पिछले वीडियोस देखने हैं तो हमारी प्लेलिस्ट में से देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आज से हम शुरू करने जा रहे हैं अपना चौथा चैप्टर औसत एवरेज। तो आज हमारा औसत पर यह पहला वीडियो होने वाला है। तो भाई इस वाले वीडियो में हम क्या करेंगे, औसत को एकदम बेसिक से देखेंगे और भाई परीक्षाओं में औसत पर किस प्रकार से सवाल पूछे जाते हैं, स्पेशली भाई UPSSSC औसत पर किस प्रकार के सवाल पूछता है उन्हें भी हम जानेंगे। ठीक है, तो अभी शुरू करते हैं हम औसत। अब भाई औसत ना सामान्य भाषा में क्या है पहले उसे जान लेंगे। जैसे भाई मान लो आपसे कोई कहे कि मैं औसतन चार रोटी खाता हूँ, भाई कोई आपसे कह दे कि हम औसतन चार रोटी खाते हैं, तो भाई इसका मतलब यह नहीं है कि वह रोज चार ही रोटी खाता है। उसने कहा कि औसतन मैं चार रोटी खाता हूँ, भाई इसका मतलब ये हुआ है कि अगर औसत निकाला जाए तो औसत भाई लगभग चार रोटी का ही रहेगा। अब मान लो भाई किसी दिन उसने पांच रोटी खा ली, कोई दिन भाई वह सात रोटी खा ले, तो भाई कोई दिन वह दो रोटी खाए, तीन रोटी खाए, पांच रोटी खाए, भाई इस प्रकार से वह रोटियां खा रहा है। तो अगर आपसे कहे कि वह औसतन कितनी रोटियां खा रहा है, तो भाई या तो आप यहां से अंदाज़ा लगा सकते हो कि भाई लगभग चार रोटी का हिसाब आ रहा है रोज का। लेकिन भाई गणित में लगभग तो चलता नहीं है, हमें भाई क्लियर निकालना है कि उसका औसत रोटी कितनी पड़ रही है। तो भाई औसत कैसे निकालेंगे, जैसे मान लो आपके पास यहाँ पांच संख्याएं हैं, तो आप क्या करोगे भाई, पांचों संख्याओं को ना जोड़ दोगे, भाई कितना आ जाएगा, सात पाँच बारह, चौदह, सत्रह, सत्रह पाँच बाईस। अब भाई बाईस को ना पाँच दिन में उसने बाईस रोटियां खाई हैं, तो आप क्या करोगे भाई, पाँच से भाग कर दोगे और भाई यहाँ आंसर आ जाएगा फोर पॉइंट फोर। अर्थात अगर कहा जाए तो उसने औसत रोज चार दशमलव चार रोटी खाई है। तो भाई ये हो गया हमारा औसत।
तो भाई औसत हमें ये बताता है कि भाई आपने पाँच दिन में बाईस रोटियां खाई, लेकिन अगर हमें बराबर बराबर रोटियां खानी पड़ती तो हम रोज़ चार दशमलव चार रोटी खाते। तो भाई पाँच दिन में हम लोग बाईस रोटी खा जाएंगे। तो भाई ज़रूरी नहीं है कि हम इतनी ही रोटियां खा रहे हैं, हमने भाई रोज़ बदल बदल कर रोटियां खाई हैं। लेकिन अगर कह देता कि आप बराबर रोटी खाओ तो पाँच दिन में आपको बाईस रोटी खानी है, तो भाई रोज़ का चार दशमलव चार रोटी आपके हिस्से में आती। ठीक है, तो हमने क्या किया भाई, औसत निकालने के लिए पांच संख्याएं थी, पांचों को जोड़ा और पांच से भाग कर दिया। ठीक है, ये सूत्र होता है हमारे औसत का। तो भाई सूत्र क्या होता है, औसत बराबर पदों का योगफल और भाग करना होता है आपको पदों की संख्या से। अर्थात भाई जितने भी पद हों आप सबको जोड़ लो और उन्हें पदों की संख्या से भाग कर दो तो हमें उनका औसत पता चल जाता है। ठीक है, तो भाई इस पूरे चैप्टर में आपको केवल एक ही सूत्र ध्यान में रखना है, वो है ये वाला, औसत बराबर पदों का योगफल और बटे पदों की संख्या। ठीक है, तो भाई अब हम कुछ सामान्य सवालों से शुरू करेंगे और भाई धीमे धीमे आगे बढ़ते जाएंगे कि औसत पर किस प्रकार के सवाल बन सकते हैं। आप भाई ध्यान दीजिएगा, मान लो कि हमारे पास कोई तीन लोग हैं, ए बी और सी। ठीक है, तीन लोग हैं। अब भाई इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपना अपना भार तौला। तो भाई मान लो कि ये उनचास के जी के आ गए, ये आ गए फिफ्टी टू के जी के, और भाई ये आ गए फिफ्टी एट के जी के। ठीक है, तो भाई तीन लोगों ने अपना अपना भार लिखा हुआ है, एक उनचास के हैं, एक बावन के हैं, एक हैं अट्ठावन के। अगर आपसे पूछ दे कि भाई इनका औसत भार कितना होगा, तो भाई यहाँ पर तीन लोग हैं, तीनों का भार अलग अलग है, लेकिन कहा जाएगा कि इनका औसत भार क्या होगा। तो भाई औसत भार आप कैसे निकालोगे, उनचास, बावन और अट्ठावन को आप जोड़ दोगे, और भाई चूंकि यहाँ पर तीन पद हैं तो आपको तीन से भाग करना पड़ेगा और आपको भाई इनका औसत भार पता चल जाएगा। अब यहाँ जोड़ लीजिए, पाँच पाँच दस, चार चौदह, एक सौ चालीस, आठ दो दस, एक सौ पचास आ जाएगा भाई एक सौ उनसठ। और आप यहाँ तीन से भाग कर दो, तिपच पंद्रह और तीन तिया नौ, कितना भाई आ गया तिरपन किलोग्राम।
तो अगर तीन जो हमारे पास लोग हैं ए बी सी, कहा जाए कि इनका औसत भार क्या है, तो भाई औसत भार है तिरपन किलोग्राम। तो अब भाई इस औसत से हमें पता क्या चलता है? इस औसत से हमें पता चलता है कि जैसे यहाँ पर तीन लोग हैं, एक उनचास किलो का है, एक बावन किलो का है, एक अट्ठावन किलो का है। तो भाई तीनों ही अलग-अलग वेट के हैं, लेकिन अगर आपसे कहा जाए कि भाई तीनों का औसत भार क्या है, तो आ गया तिरपन किलो। अर्थात जो तीनों ही हैं वो लगभग तिरपन किलो के आसपास उनका वजन होगा। तो ये हमें बताता है औसत कि भाई लगभग ये तिरपन किलो आसपास के वजन के तीनों लोग हैं, जबकि भाई हैं अलग-अलग। तो औसत से हमें लगभग अंदाज़ा मिल जाता है कि उनका लगभग भार कितना होगा। ठीक है भाई, तो जितने पद हों उनको आप जोड़िए और पदों की संख्या से भाग कर दीजिए, तो आपको औसत का पता चल जाता है। अब भाई मान लो कि हमारे पास कोई सवाल इस प्रकार से लिखा है, one plus two plus three plus four plus five dot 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 dot, और भाई पचास तक संख्याएं लिखी हुई हैं। अब आपसे कह दे कि भाई इन संख्याओं का ना आप औसत ज्ञात करो, तो भाई हमारे पास यहाँ ना दो तरीके हैं, एक तो तरीका है नॉर्मल, फिर भाई एक है शॉर्ट ट्रिक। ठीक है, अब भाई नॉर्मल तरीका क्या है कि सबसे पहले आप भाई पता कर लो कि ये संख्याएं कितनी हैं। तो भाई एक से लेकर पचास तक की संख्याएं हैं, तो ये पचास संख्याएं हैं। फिर भाई दूसरी बात ये है कि इन संख्याओं का योगफल क्या होगा। ठीक है, तब तो भाई औसत निकालोगे। तो भाई योगफल का सूत्र हमें पता है, योगफल का सूत्र क्या होता है, N N plus one upon two. क्योंकि भाई नॉर्मल संख्याएं लिखी हैं एक से लेकर पचास तक, तो सूत्र होता है N N plus one upon two. तो भाई यहां से आप क्या करोगे, इनका योगफल निकालोगे। पचास संख्याएं हैं तो पचास गुणे इक्यावन और बटे दो, भाई काटोगे तो यहां आ जाएगा पच्चीस, तो लास्ट में आ जाएगा पच्चीस गुणे इक्यावन। ये हमारा योगफल हो गया। अब आपसे भाई कहेगा कि इनका औसत निकालो। अब भाई औसत कैसे ज्ञात करोगे, आपको योगफल पता हो गया पच्चीस गुणे इक्यावन है, और आपको ये भी पता है कि भाई पचास संख्याएं हैं, तो भाई बटे में पचास करना पड़ेगा। पच्चीस दूना पचास, इक्यावन को दो से भाग करो तो आ जाएगा पच्चीस पॉइंट पाँच। तो भाई देखा, एक से लेकर अगर पचास तक की संख्याएं लिखी हुई हैं तो उनका योगफल कितना आ गया, पच्चीस दशमलव पाँच। तो ये हो गया हमारा नॉर्मल तरीका। पहले आप पता करो कि कितनी संख्याएं हैं, फिर भाई संख्याओं का योगफल निकालो और औसत निकाल दो। अब भाई यहां पर देखो शॉर्ट ट्रिक क्या है।
भाई लेकिन ध्यान रखना, शॉर्ट ट्रिक वही काम करती है जहां पर संख्याओं का अंतर समान हो। जैसे देखो यहाँ एक एक संख्या बढ़ाकर लिखी गई है, एक एक बढ़ाकर लिखी जाए, दो दो बढ़ा के लिखी जाए, पाँच पाँच बढ़ाकर लिखी जाए, दस दस बढ़ाकर लिखी जाए, लेकिन भाई सब में अंतर समान होना चाहिए, तभी ये ट्रिक लगती है। भाई ट्रिक में होता क्या है, औसत आप सीधे निकाल सकते हो। कैसे निकालोगे? प्रथम पद लिख लो, प्रथम पद प्लस अंतिम पद और आपको बटे दो करना है, ठीक है। लेकिन कहां पे लगानी है? जहां पर अंतर समान हो। अब यहां प्रथम पद है एक और अंतिम पद है पचास और आपको दो से भाग करना है। पचास है कि इक्यावन बटे दो, भाग करोगे तो आ जाएगा पच्चीस पॉइंट पाँच। तो भाई देखा आपने, वो वाला तरीका काफी सरल है, ठीक है। वहां आप आराम से ही औसत निकाल सकते हो। भाई कभी-कभी तो आपको लिखना तक नहीं पड़ेगा, आप सीधा देख के ही आंसर बता सकते हो कि भाई वहां पर आंसर 25.5 आएगा। लेकिन ये वाला फार्मूला आपको वहीं लगाना है जहां पर अंतर समान है। तो भाई कुछ सवाल हम आपको बताएंगे जहां पर ये वाला तरीका लग जाएगा। अब भाई मान लो हमारे पास कोई सवाल लिखा है two four six eight dot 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 अस्सी तक की हमें सम संख्याएं पता है और आपसे कह दे कि भाई इनका औसत ज्ञात करो। अब भाई देख लो कि प्रत्येक संख्या में दो दो का अंतर है और संख्याएं अस्सी तक लिखी हुई हैं। अगर अंतर समान है तो आप इस वाले सूत्र का प्रयोग कर सकते हो। तो भाई यहाँ पर औसत क्या हो जाएगा? औसत हो जाएगा हमारा दो प्लस अस्सी बटा दो। पहला पद लिखो, आखिरी पद लिखो, जोड़ो और भाई दो से भाग कर दो, तो यहाँ आ जाएगा बयासी बटे दो और हमारा औसत आ जाएगा फोर्टी वन। तो भाई इस सूत्र से ये फायदा होता है कि आपको ना यहाँ संख्याएं जोड़नी नहीं है। पहली बात तो आपको संख्याएं गिननी नहीं है कि संख्याएं हैं कितनी, भाई कितनी भी हो हमसे कोई मतलब नहीं है, हमें केवल पहली देखनी है और आखिरी देखनी है, जोड़ना है और दो से भाग कर देना है, लेकिन अंतर समान होना चाहिए। जैसे यहाँ दो दो का अंतर करके संख्याएं लिखी गई हैं। अब जैसे भाई कहीं पे लिखा हो पचास प्लस इक्यावन प्लस बावन और ऐसे करके मान लो भाई सौ तक की संख्याएं लिखी गई हैं। कहीं पर इस प्रकार से लिखा हो पाँच प्लस दस प्लस पंद्रह प्लस बीस plus dot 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 और मान लो भाई एक सौ बीस तक की संख्याएं लिखी गई हैं। तो भाई ये तो पाँच के गुणक हैं। अगर कहीं पर भाई इस प्रकार से लिखा हो दस बीस तीस और भाई मान लो 500 तक की संख्याएं लिखी गई हैं, ठीक है। तो अगर इस प्रकार की संख्याएं कहीं पर आती हैं तो आप भाई समझ जाओगे कि यहाँ पर अंतर समान है। जैसे यहाँ एक एक का अंतर है, यहाँ पाँच पाँच का अंतर है और यहाँ भाई दस दस का अंतर है। तो अगर अंतर समान है तो आप उस वाले सूत्र का प्रयोग कर सकते हो, ठीक है। जैसे भाई पहले वाले में देख लो, अंतर समान है, जरूरी नहीं है कि संख्या एक से शुरू हो, संख्या चाहे जहां से शुरू हो चाहे जहां पे खत्म हो, भाई इससे हमें कोई मतलब नहीं है, बस अंतर समान होना चाहिए। पहली गिनती लिखो पचास, आखिरी गिनती लिखो सौ और भाई दो से भाग कर दो, आंसर आ जाएगा सेवेंटी फाइव। तो भाई इस वाली सीरीज का औसत होगा पचहत्तर। सेम यहां पे आ जाओ, यहां पहला अंक है पांच और भाई वहां है एक सौ बीस और दो से भाग करना है, यहां आ जाएगा एक सौ पच्चीस, दो से भाग करोगे तो बासठ पॉइंट पांच। सेम भाई यहां पे आ जाओ, दस का गुणक लिखा है पांच सौ तक, तो यहां पे क्या हो जाएगा, यहां हो जाएगा दस, आखिरी अंक है भाई पांच सौ और दो से भाग करना है, सीधा आ जाएगा पांच सौ दस बटे दो, भाग करोगे तो आ जाएगा दो सौ पचपन, ठीक। तो भाई इस वाली सीरीज का औसत आया पचहत्तर, इस वाली का आया बासठ पॉइंट पाँच और भाई इस वाली का आ गया दो सौ पचपन। तो अगर इस प्रकार से भाई संख्याओं की ना कोई श्रेणी लिखी हुई है, सीरीज लिखी हुई है, तो आपको पहली बात गौर करना है कि क्या सब में अंतर एक जैसा है। यहाँ एक एक का अंतर है, यहाँ पाँच पाँच का अंतर है, यहाँ दस दस का अंतर है। अगर अंतर समान है तो आप इस वाले सूत्र का प्रयोग कर दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन भाई अगर अंतर समान नहीं है तो आपको फिर वही करना पड़ेगा, पहले जोड़ो और फिर भाग करो। अब भाई जैसे कहीं पर लिखा है कि प्रथम सात अभाज्य संख्याओं का औसत क्या होगा, ठीक है भाई, तो सबसे पहले तो आपको प्रथम सात अभाज्य संख्याएं लिखनी पड़ेंगी। भाई स्टार्टिंग होती है दो से, दो हो गया, तीन हो गया, पाँच हो गया, सात हो गया, ग्यारह हो गया, तेरह हो गया, छह संख्याएं हो गई, इसके अलावा सत्रह हो गया, ठीक है भाई। तो ये हमारे पास प्रथम सात अभाज्य संख्याएं हो गई। अभी आपको निकालना है इनका औसत। तो भाई यहां पर आप पिछला वाला सूत्र ट्राई नहीं कर सकते हो, क्योंकि भाई यहाँ अंतर समान नहीं है। यहाँ एक का अंतर है, यहाँ दो का अंतर है, यहाँ दो का अंतर है, यहाँ चार का अंतर है, फिर दो का अंतर है, फिर चार का अंतर है। क्योंकि भाई अंतर एक समान नहीं है तो यहाँ पर आप वो वाला सूत्र नहीं लगाओगे। भाई यहाँ हमारा नॉर्मल तरीका काम करेगा, तीन दो पाँच, पाँच पाँच दस, सात सत्रह, ग्यारह अट्ठाईस, तेरह इकतालीस, सत्रह अट्ठावन।
और भाई सात संख्याएं हैं तो सात से आप भाग कर दो, सतवाठ छप्पन, बचे भाई दो, सात दूनी चौदह, बचे छः, फिर सतवाठ छप्पन। और भाई इस प्रकार से दशमलव के दो अंक तक हमने मान निकाल दिया है। तो अगर भाई इस प्रकार का कोई सवाल मिलता है जहां पर अंतर समान नहीं है तो वहां आप नॉर्मल सवाल लगाओगे, संख्याओं को जोड़ोगे और बाद में पदों की संख्या से भाग कर दोगे। तो भाई अभी तक जो हमने सवाल पढ़े वह श्रेणियों वाले सवाल थे, जो भाई संख्याओं पर आधारित थे। विभिन्न प्रकार की हमें श्रेणियां पता होती हैं और वहां पर हमें औसत निकालने होते हैं। अब भाई आते हैं हम औसत के कुछ और सवालों पर। यहाँ पर भाई हमने क्या किया है, उन्हें टॉपिक वाइज ना बांट दिया है। भाई प्रत्येक टॉपिक पर ना कुछ हम उदाहरण लेंगे और भाई उन्हें समझाएंगे, ताकि भाई उस प्रकार का अगर कोई भी सवाल परीक्षा में आता है तो आपसे भाई वो छूटे ना। अब भाई हमारा पहला टॉपिक है जब कोई समूह में शामिल हो जाए। भाई यहाँ पर क्या होगा कि हमें पहले से एक समूह पता होगा जिसकी हमें औसत आयु पहले से ज्ञात होगी। अब क्या होगा, उसमें भाई कोई शामिल हो जाएगा तो औसत आयु कभी बढ़ जाएगी कभी घट जाएगी। तो भाई अक्सर पूछेगा कि जो शामिल हुआ था उसकी उम्र क्या होगी। जैसे भाई हमने एक सवाल लिखा हुआ है, एक टीम के 10 सदस्यों की औसत आयु 30 वर्ष है। कप्तान को अगर हम शामिल कर लें तो औसत आयु एक वर्ष बढ़ जाती है, कप्तान की उम्र क्या है। अब भाई ध्यान देना, 10 सदस्यों की औसत आयु 30 वर्ष है। अगर हमें भाई नंबर ऑफ पीपल मालूम हो और उनकी औसत आयु पता हो तो वहां से आप कुल आयु ज्ञात कर सकते हो। भाई कुल आयु क्या होगी, 10 गुणे तीस, अर्थात भाई 300। अर्थात जो हमारे पास 10 लोग हैं उनकी आयु का कुल योग हो जाएगा 300। अभी भाई क्या हुआ है, कप्तान साहब को शामिल कर लिया गया, तो भाई अब कुल मिलाकर 11 लोग हो गए हैं और औसत आयु एक वर्ष बढ़ गई है, अब हो गई 31। अब भाई टोटल यहां निकाल लो, ग्यारह एक कम ग्यारह, ग्यारह तिया तैंतीस एक चौंतीस। समझ में आया कुछ? भाई पहले 10 सदस्यों की औसत आयु 30 वर्ष थी, तो भाई 10 लोग हैं, औसत आयु 30 वर्ष है, गुणा कर दोगे तो कुल आयु पता चल जाएगी 300 आ गई। फिर भाई अब 11 लोग हो गए हैं और औसत आयु एक साल बढ़ गई है, तो 11 गुणे 31 कर दो तो आपको कुल आयु का पता चल जाएगा। पहले कुल आयु थी 300, अभी हो गई है 341। क्यों बढ़ गई? क्योंकि भाई कप्तान को शामिल कर लिया गया है, तो भाई घटा दो तो आ जाएगा 41। ये हो गई हमारी कप्तान की उम्र।
जो कप्तान बाद में भाई शामिल हुए थे उनकी उम्र आ गई इकतालीस वर्ष। तो भाई तरीका क्या रहेगा कि आपके पास जो पहले ग्रुप है आप उसकी टोटल आयु कैलकुलेट कर लो, नंबर ऑफ पीपल गुणे औसत आयु, फिर भाई बाद में कैलकुलेट कर लो, फिर भाई देख लो कितना डिफरेंस आ गया है। और यह डिफरेंस क्यों आएगा, क्योंकि भाई हमने बाद में किसी को शामिल कर लिया है। बस आपको भाई घटाकर वहां उम्र का पता चल जाएगा। अब भाई दूसरा सवाल देखो, कह रहा है कि छह पुरुष हैं, औसत आयु है सैंतीस वर्ष, ठीक है, एक नया पुरुष शामिल हो गया तो क्या हुआ, औसत आयु दो वर्ष कम पड़ जाती है, नए पुरुष की हमें आयु निकालनी है। तो भाई पहले हमारे पास छह पुरुष थे, औसत आयु थी सैंतीस वर्ष, तो क्या करोगे भाई, कुल आयु आप निकाल लो छः गुणे सैंतीस करके, ठीक है भाई, छः से बयालीस और छः तीन अट्ठारह चार बाईस, आ गई दो सौ बाईस वर्ष। अब क्या हुआ है कि सात लोग हो गए हैं और औसत आयु दो वर्ष कम पड़ गई है, अर्थात अब हो गई है पैंतीस। अब यहाँ पर कुल मिलाकर आप आयु निकाल लो, सात पना पैंतीस, सात तीन इक्कीस तीन चौबीस। तो देखो भाई छह लोगों की कुल आयु थी 222 वर्ष, सात लोगों की कुल आयु है 45 वर्ष। डिफरेंस कितना हो गया, डिफरेंस भाई हो जाएगा 23 वर्ष, और यह 23 वर्ष इस नए पुरुष की आयु होगी। ठीक है भाई, तो इस प्रकार से आप जो नया आदमी एंट्री कर रहा है उसकी आयु निकाल सकते हो, पहले की कुल आयु, बाद में कुल आयु, और भाई डिफरेंस नोट कर लो, वही डिफरेंस नए पुरुष की आयु के बराबर होगा। अब भाई आ जाओ तीसरे वाले सवाल पे। अभी तक भाई क्या था कि कोई एक व्यक्ति शामिल हो रहा था तो औसत आयु में भाई फर्क आ जाता था। अब क्या है, हम यहाँ भाई मल्टीपल व्यक्तियों को शामिल करेंगे। जैसे 20 व्यक्तियों की औसत आयु 25 वर्ष है। अभी क्या हुआ है कि 5 व्यक्ति जिनकी औसत आयु 20 वर्ष है को शामिल कर लिया जाता है। अब हमें कुल व्यक्तियों की औसत आयु ज्ञात करनी है। अब की बार भाई क्या किया हमने, 5 व्यक्तियों को शामिल कर लिया ग्रुप में। तो पहले हमारे पास 20 व्यक्ति थे, औसत आयु थी 25, तो भाई कुल क्या हो जाएगा, 20 गुणे 25, तो आ जाएगा 500। अर्थात जो हमारे पास पहले लोग थे उनकी भाई 500 वर्ष थी टोटल। फिर बाद में 5 व्यक्ति आ गए 20-20 साल वाले, तो भाई इनकी हो जाएगी 20 गुणे 5, तो इनकी आ जाएगी 100 वर्ष टोटल। तो भाई अगर कुल मिलाकर देखोगे तो आ जाएगी 600 वर्ष, 500 इन लोगों की, 100 वहां। तो भाई औसत क्या हो जाएगा नया, 600 बटे पहले 20 लोग थे, 5 लोग और आ गए, अर्थात कुल मिलाकर 25 लोग हैं और कुल आयु है हमारे पास 600। तो भाई क्या हो जाएगा, यहाँ काटोगे तो सीधा आ जाएगा 24।
अर्थात अब कुल व्यक्तियों की औसत आयु हो गई है 24 वर्ष। तो भाई कुछ नहीं करना है, आपके पास दो ग्रुप हो गए अलग अलग। पहले ग्रुप का टोटल निकाल लिया गुणा करके, दूसरे ग्रुप का टोटल निकाल लिया गुणा करके। भाई योगफल निकल आया, योगफल को अब कुल व्यक्तियों से आप भाग कर दो, आपको औसत पता चल जाएगा। तो चाहे एक व्यक्ति बढ़े या भाई चाहे दस व्यक्ति बढ़े, आपको करना वही काम है। अब भाई अगला सवाल देख लो, कह रहा है कि 10 छात्रों का औसत प्राप्तांक जो है वो 42 है। 10 छात्र हैं, औसत प्राप्तांक है 42। तो भाई कुल प्राप्तांक निकाल लो 10 गुणे बयालीस करके आ जाएगा 420। फिर कह रहा है कि पांच अन्य छात्र आ गए हैं जिनका औसत प्राप्तांक 34 है, तो भाई इनका निकाल लो, पांच गुणे चौंतीस, चौंतीस पंचे होते हैं 170। ठीक है, अभी कह रहा है कुल छात्रों का औसत प्राप्तांक, तो भाई 420 10 का था, 170 5 का था, दोनों को ना जोड़ दो तो यहां आ जाएगा 590 और कुल मिलाकर हमारे पास छात्र हो गए हैं 15। तो भाई औसत क्या हो जाएगा, 590 बटे पंद्रह। बस यहाँ केवल भाग करना है आपको और भाई आपको औसत प्राप्तांक पता चल जाएगा। पंद्रह तिया पैंतालीस, बचे भाई चौदह, हो गए एक सौ चालीस, पंद्रह नामा एक सौ पैंतीस, बचे पाँच, हो जाएगा भाई पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस। अर्थात भाई औसत प्राप्तांक आ जाएगा 39.33। तो 10 छात्रों का पहले गुणा कर लिया, 5 का बाद में गुणा कर लिया, भाई जोड़ दो, आप कुल मिलाकर 10 और 5 15 छात्र हैं, बाद में आप 15 से भाग कर दो, आपका आंसर मिल जाएगा। तो भाई ये सवाल थे जिनमें हम क्या कर रहे थे भाई, छात्रों को ना शामिल कर रहे थे। हमारे पास एक ग्रुप था, उसमें भाई कुछ लोग आकर शामिल हो जा रहे थे। अब हम आपको सवाल बताएंगे जिसमें भाई क्या होगा कि ग्रुप से कुछ लोग निकल जाएंगे। तो यहाँ सवाल घटाने वाला होगा, अभी तक सवाल जोड़ने वाले थे। अब भाई हमारे पास सवाल है, कह रहा है कि कोई कक्षा है, वहां 20 छात्र हैं, औसत आयु है 16 वर्ष। कोई एक छात्र निकल गया तो औसत आयु में दशमलव दो वर्ष की ना कमी हो जाती है, तो हमें निकालनी है उस छात्र की आयु। तो भाई इस सवाल को आप नॉर्मल तरीके से भी लगा सकते हो। जैसे पहले हमारे पास 20 छात्र हैं, आयु है 16 वर्ष, तो भाई कुल आयु कितनी हो जाएगी, 20 गुणे सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, तीन सौ बीस वर्ष।
एक छात्र निकल गया तो अब छात्र बचे 19 और आयु में दशमलव दो वर्ष की कमी हो गई। पहली थी 16, 16 में दशमलव दो कम कर दो तो आ जाएगा 15.8। भाई यहाँ गुणा कर लो तो आपको औसत आयु का पता चल जाएगा। फिर भाई डिफरेंस निकाल लो तो आप जान जाओगे कि उस छात्र की औसत आयु क्या होगी। तो भाई यहाँ पर क्या होगा, अगर आप ऐसे करते हो तो भाई थोड़ी सी गुणा भाग कठिन हो जाती है, खासकर भाई जब दशमलव वाली संख्याएं लिखी होती हैं तब। तो यहाँ क्या करोगे, आप शॉर्टकट का प्रयोग भी कर सकते हो। तो भाई अगर एक छात्र निकला है, अगर कोई एक छात्र गया है, अगर भाई एक से ज़्यादा होंगे तो भाई इस ट्रिक का प्रयोग आप नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर चूंकि एक छात्र निकला है तो उस छात्र की पता है आयु कितनी हो जाएगी। आप पहले वाला औसत लिखो, कितना था, 16। अब भाई क्या हो रहा है, कमी हो रही है तो जोड़ना है, अगर अधिक होता तो हम घटाते। पहली बात तो चूंकि यहाँ कमी हो रही है तो आप प्लस का निशान लगा लो। कितनी कमी हो रही है, दशमलव दो, और नई संख्या कितनी बच रही है, पहले 20 छात्र थे अब 19 छात्र हैं। तो पुराना औसत, कमी हो रही है तो प्लस, अगर यहाँ अधिक हो रही होती तो यहाँ माइनस, जितनी कमी हो रही उतना लिख दो और नई संख्या उन्नीस दूना अड़तीस, थ्री पॉइंट एट आ जाएगा और भाई हमारा आंसर आ जाएगा 19.8। ठीक है, तो जो छात्र निकल गया है उसकी आयु हो जाएगी 19.8। तो भाई जो ये तरीका है ये बड़ा ही आसान है। तो अगर कमी हो रही हो तो प्लस, अधिक हो रहा हो तो माइनस, पहली बात तो। और भाई जितनी कमी हो रही है गुणे नई संख्या, और इधर लिखना है पहले वाला औसत। तो भाई यहाँ पर क्या है कि गुणा आपको कम करनी पड़ेगी और भाई सवाल आसानी से लग जाएगा। अब भाई हमने अगला सवाल लिखा हुआ है, आठ महिलाएं हैं, औसत आयु है बयालीस वर्ष। उसमें भाई हुआ क्या है कि चार महिलाएं जिनकी औसत आयु अड़तीस वर्ष है वह कहीं चली गई हैं। तो हमें निकालना है शेष की औसत आयु क्या होगी। तो भाई यहाँ सवाल ग्रुप वाला है, चूंकि आठ महिलाएं थी उसमें से चार महिलाएं निकल गई हैं, तो भाई यहाँ हम योग करके ही सवाल लगाएंगे, मतलब गुणा करके भाई। तो पहले आठ महिलाएं थी, औसत आयु है बयालीस वर्ष, तो हम भाई निकाल लेंगे कुल आयु आठ गुणे बयालीस करके, आठ चौको बत्तीस, आठ दूनी सोलह, तीन सौ छत्तीस आएगा। फिर भाई उसमें से चार महिलाएं जिनकी उम्र थी अड़तीस साल औसत, वो कहीं चली गई हैं, चार तिया बारह, चरुअठ बत्तीस, एक सौ बावन। तो कुल मिलाकर तीन सौ छत्तीस थी, उसमें से एक सौ बावन कहीं चली गई हैं। तो हमें यह निकालना है कि भाई बची कितनी है। यहाँ घटा दो, बचेंगी एक सौ चौरासी। ये कुल उम्र हो गई चार महिलाओं की, क्योंकि भाई चार ही तो बची हैं।
चार तो चली गई, तो अभी क्या करोगे, जो भी घटा के आएगा उसे आप चार से ना भाग कर दोगे और भाई आपको उम्र का पता चल जाएगा। यहाँ आ जाएगा 46, अर्थात जो चार महिलाएं बची हैं उनकी औसत आयु है 46 वर्ष। तो भाई सवाल वही वाला है जो हमने पहले लगाया था। वहां पर क्या था कि लोग शामिल हो रहे थे तो हम जोड़ रहे थे, यहाँ पर भाई लोग घट रहे हैं तो हम घटा रहे हैं। जो घटा के आए और जो शेष संख्या बचे भाग कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो भाई एकदम सवाल वही प्रकार के हैं, कुछ अलग नहीं है, बस भाई थोड़ा सा ध्यान देना है आपको। अब हमने एक अगला टॉपिक लिया हुआ है, जब एक व्यक्ति के स्थान पर दूसरा व्यक्ति रख लिया जाए। भाई अभी तक क्या हो रहा था कि व्यक्तियों के समूह में कुछ व्यक्ति जोड़े जा रहे थे या भाई कुछ व्यक्ति निकाले जा रहे थे, ठीक है, तो हमने सवाल लगाए। लेकिन अभी क्या होगा कि भाई इसमें एक व्यक्ति निकाला जाएगा तो उसकी जगह पे दूसरा व्यक्ति रख लिया जाएगा। अर्थात भाई जो यहाँ कुल संख्या है, जैसे यहाँ छह संख्या है तो कुल संख्या आखिर में छह ही रहने वाली है, क्योंकि भाई आपने एक व्यक्ति निकाला है तो उसकी जगह पे अगला व्यक्ति रख लिया है। जैसे भाई सवाल लिखा हुआ है कि छह व्यक्तियों का समूह है, वहां से कोई 80 किलो वाला व्यक्ति है उसे निकालकर एक नया व्यक्ति रख लिया गया है, तो औसत जो है वह तीन किलो कम पड़ गया है। नए व्यक्ति का भार निकालना है। तो भाई समूह में पहले भी छह व्यक्ति थे, बाद में छह ही व्यक्ति होंगे, लेकिन 80 किलो वाले की जगह पर कोई नया व्यक्ति रखा गया है जिससे औसत तीन किलो कम पड़ गया है। तो हम निकालेंगे कि टोटल कितना कम पड़ गया है। तो भाई छह लोग हैं और औसत कम पड़ा है तीन, अर्थात टोटल 18 केजी वजन कम पड़ गया है। और यह कम क्यों पड़ा है? क्योंकि 80 किलो की जगह पर कोई भाई कम वजन वाला व्यक्ति आ गया होगा। तो भाई कितना वजन होगा उसका, आप 80 से 18 घटा दीजिए, अर्थात जो नया व्यक्ति है वह बासठ किलो का होगा, 18 किलो कम। क्योंकि भाई 18 किलो कम पड़ा, छह व्यक्ति थे तो सबका तीन तीन किलो कम पड़ गया होगा। तो यहां व्यक्तियों की संख्या सेम रहेगी। अब भाई उसी प्रकार का एक और सवाल है, कह रहा है कि 10 लोगों का कोई समूह है, वहां से 60 किलो भार वाला कोई व्यक्ति हटाकर हमने भाई नया व्यक्ति रख लिया है, तो जो औसत है वह 2 किलो बढ़ जाता है। अब भाई 2 किलो बढ़ गया है, इसका मतलब जो नया व्यक्ति है वह ज्यादा किलो का है, 60 किलो से उसका भाई वजन ज्यादा है। और कितना ज्यादा है, तो भाई 10 लोग पहले थे, बाद में भी 10 ही लोग होंगे और 10 लोगों का वजन 2 किलो बढ़ गया है, तो 10 दूना 20 किलो, अर्थात जो टोटल वजन होगा वह 20 किलो बढ़ गया है। और भाई क्यों बढ़ गया है? क्योंकि 60 में हम भाई अगर 20 जोड़ देंगे तो आ जाएगा 80 केजी। अर्थात 60 किलो वाले को हटाकर हमने 80 किलो वाले को रख लिया है, जिससे भाई यहाँ 20 किलो का टोटल फर्क आ गया है। तो नए व्यक्ति का भार कितना हो जाएगा? 80 किलोग्राम। ठीक है, तो यहाँ व्यक्तियों की संख्या सेम रहनी है, तो आप भाई डिफरेंस निकाल लो, 10 दूना 20, फिर देख लो बढ़ रहा है तो जोड़ देना है, अगर कम पड़ रहा है तो घटा देना है। ठीक है, तो भाई हमने यहाँ पर तीन टॉपिक क्लियर करा दिए हैं। जब समूह में संख्या बढ़ जाती है तब, एक बार भाई समूह में संख्या घट जाती है तब, और भाई एक बार जब एक व्यक्ति के स्थान पर दूसरा व्यक्ति रख लिया जाए तब। ठीक है भाई, तो इसके आगे के जो टॉपिक हैं हम इसके दूसरे पार्ट में क्लियर करेंगे।